कि कि बिस्मिलार्राम्हिंटुर्ण रहीम अस्सलामुलेकुम हाई वीवर्सु आज Кर दो हमारा टॉपिक है वह स्टाइल्स है कि हम देखेंगे के माइक्रोसौफर वर्ड के अंदर इस्टाइल्स को किस तरह अप्लाई किया जाता है ठीक या विवर्सु तो हम स्टाट करते ह विवर्स हम अपनी एक फाइल खोल लेते हैं ठीक है विवर्स यह हमारी एक फाइल है हम क्या करते हैं कि Select All इसे कर लेते हैं Viewers ये style जो है Microsoft के ability है ठीक है Viewers आप इने देख रहे हैं अब हम Viewers इस पे click करते हैं ये देखें Viewers ये first style ये देखें second आप देख रहे हैं जैसे मैं इस पे change कर रहा हूँ तो ये वाला जो हमारा text है वो इस style के मताबिक हो जाता है देखें ये normal है ये no space इस میں कोई space नहीं है ठीक है Viewers heading 1 के हिसाब से है ये Viewers heading 2 के हिसाब से है ये देखें ये title के हिसाब से है ठीक है Viewers ये देखें इसे आप select करें ये देखें ये आपका text इस तरह का हो जाएगा ठीक है यानि यह बने हुए styles हैं हमारे पास हमने इसे select करना है और जो आपको इसमें से style पसंद आता है उस पर आप click करने यह देखें विवर्स यह text आपका बिल्कुल change हो जाएगा इसे हम select करते हैं यह देखें विवर्स आपको जिस तरह का अपना text करना है आप easily कर सकते हैं यह देखें विवर्स ठीक है विवर्स अच्छा विवर्स इसमें से मैं आपको यह बता दूँ जैसे हम इस text को देखते हैं देखें इसमें आप style देखें विवर्स यह d जो है छोटा है a t n t देखें बड़ा है फिर यह word छोटा है यह complete बड़ा है देखें आप इसका style देखें यहाँ पे भी दी छोटा है यह बड़ा है इसका फस्स लेटर बड़ा है ठीक है विवर्स आप यहाँ पे भी देखें एंड छोटा है यह बड़े हैं यह देखें यह स्टाइल है आप जो है कोई सा भी स्टाइल जो है वो रख सकती है इसमें से ठीक है विवर्स अच किसी भी स्टाइल को स्लेक्ट कर लेते हैं इसे स्लेक्ट कर लेते हैं ठीक है वीवर्स इसे हमने स्लेक्ट कर लिया और उसके बाद हम कहते हैं कि इसे हमने क्लियर करना है यह स्टाइल ठीक नहीं है हम इसे स्लेक्ट करेंगे इसे स्लेक्ट करने के बाद यहां पे क्लिक करेंग और उसके बाद लिखा है Clear Formatting ठीक हैdoor आप यहां से भी Clear Formatting कर सकते हैं यह देखे, Format आपका बिल्कुल Clear हो गया और इसके इलावा अगर आप यहां पर कलिक करें यह भी Clear Formatting का ही बटन है यह देखें, इसने भी Cleared कर दी है ठीक हैdoor पहले प्लिक करें और इस बटन को भी स्टमाल कर सकते हैं अच्छा अप्लिवर्स यह आपने किया इसके साथ ही विवर्स हम इस पर जाते हैं चेंज स्टायल पर हम इस पर क्लिक करते हैं यह देखें तेए भी उंहीं कुछ हैं यह देख रहे हैं लेकर आपिसलेक्ट करते हैं इसलेक्ट करते हैं इसे इस पर आते हैं हुआ अप्धीर गुए अचन जैसे माउस कर नीचे आथा है ब्रहस्ट फिर वह उससी हिसाप प्रब्राइबी माउस के पीजो Twenty अधी और आधी लिस हें यह देखें फिर हम इससे select करते हैं next वीवर्स यह paragraph की spacing के मुतलिक है ठीक है वीवर्स और हम सबसे पहले आते हैं इस पे अब वीवर्स इस पे अब आप यह देखें वीवर्स जिस तरह हम इसको नीचे लेके आते रहते हैं देखें लाइन में space बढ़ता जा रहा है आप देखें इससे select किया अब देखें लाइन में कितना ज्यादा space है आप देखें वीवर्स अब हम अगेन इस पे क्लिक करते हैं यह आप देखिएगा यह देखें अब space कम हो गया अब मजीद कम हो गया लाइनों में space ठीक है वीवर्स यह देखें और मजीद कम हो गया और सबसे ज्यादा यहाँ पे है कस्टमाइज पे जाके वीवर्स आप जो है यहाँ से spacing change कर सकते हैं ठीक है वीवर्स यह देखें यहाँ से आप spacing बढ़ा दे देखने वीवर्स यह spacing बढ़ गई है मजीद जाएं आप और spacing बढ़ा दे यह देखें वीवर्स लाइन में space बढ़ गया है और अगर आप इसे select कर लें तो यह वारी spacing देदेगा ठीक है वीवर्स यह styles हैं इन styles की वह से आप किसी भी style को select कर सकते हैं ठीक है वीवर्स यह देखें आपने style को select किया और just इस पर click कर देना और यह जो है इसमें automatically formatting भुरी होती है just आपको text type करना होता है formatting की आपको जूरूद नहीं रहती ठीक है वीवर्स इसी के साथ मुझे अजाज़त दीजिए अलाहाफेश